मालूम है, मैंने कहा ना कि ये कंकर जूते में चला जाए तो प्लेन रोड पे चलना भी मुश्किल हो जाता है। इसका मतलब जानते हो क्या होता है कि आदमी बाहर की शक्तियों से नहीं घबराता है, आदमी को तकलीफ अपने भीतर की शक्तियां दिया करती हैं। ध्यान रखना, बाहर के कंकर हमारे चलने में बाधा नहीं पहुंचाते। जब वो जूते के नीचे होते हैं ना तो चलते रहो, कोई कष्ट नहीं होता है। बाहर वालों से दुख नहीं मिलता, दुख तो उनसे मिलता है जो जूते के अंदर आकर बैठ जाया करते हैं। ध्यान रखना, उनसे हमारे रास्ते बड़े दुर्बल हो जाते हैं, दुर्गम रास्ते हो जाया करते हैं। संभलना है और ध्यान रखना, उनसे ही नहीं, आदमी हारता है तो अपने भीतर की कमजोरियों से हारता है। जब आदमी कमजोर हो जाता है, जब आदमी अपने आप की हार को खुद स्वीकार कर लिया करता है, तो फिर दुनिया उसे हराने को तैयार हो जाया करती। मजबूत बनना है अपने अंदर से, अपने हौसलों से मजबूत बनना है। मालूम है जब दो पहलवान लड़ते हैं ना, एक सी शक्ति, एक सी ताकत, एक सा शौर्य, एक से दाव पेंच उन पहलवानों के, मालूम है उसमें एक हारता है और एक जीतता है। मालूम है कौन जीतता है और कौन हारता है? शारीरिक शक्ति तो एक सी है, लेकिन जो लड़ने से पहले ही अपनी हार मान लेता है ना, ध्यान रखना, जो मन से हारता है वह हार जाया करता है, और जो मन से जीतता है वह जीत जा-। शक्ति एक सी है, दोनों पहलवान हैं, हारेगा कौन? जिसकी मन की शक्ति हार जाया करती है। ध्यान रख, हारना नहीं जिंदगी में, जीतना ही जीतना। अपन तो जिनेंद्र भगवान के भक्त हैं। जिनेंद्र ने तो कहा जो अपने आप को जीत ले वो जिनेंद्र हो जाया करता है। अपने को जीतना है। हार और जीत बाहर से नहीं होती, हार और जीत तो भीतर से हुआ करती है। जिंदगी एक परीक्षा है, पग पग पे परीक्षा है। परीक्षा हो रही है तो समझना हम बहुत अच्छे रास्तों पर चल रहे। ये दुनिया जो है ना, ये गलत का विरोध नहीं करती, ये काय का विरोध करती है? सत्य का विरोध करती है। ध्यान रखना। और सत्य का ही विरोध हुआ, जब कोई आता है महावीर तो दुनिया उसके विरोध में खड़ी हो जाती है, ऋषभदेव आते हैं तो दुनिया विरोध में खड़ी हो जाती है, कोई मीरा भक्ति में डूबती है तो उसके घर के लोग उसे जहर देने को तैयार हो जाया करते हैं। विचार करना है आपको, है? घर में ही सब कुछ होता है, कैकई ही तो बन। और एक बात ध्यान रखना, दिल के छाले झुलसते हैं सीने के दाग से, और घर को आग लगती है घर के चिराग से। ध्यान रखना, पड़ोसियों का चिराग हमारे घर को नहीं बुझा जलाता, अपना ही चिराग जलाता है, ध्यान रखना। अपने घर का दिया अपने घर को नष्ट किया करता है, ध्यान रखना। राम को वनवास पड़ोसिन ने दिया था या घर के लोग ने दिया था? बोलिए। चंदना को अपे, अंजना को अपमानित उसकी सास ने किया था ना। मीरा को जहर किसने दिया था? घर के ही लोगों ने। जीसस को फांसी किसने दी थी? विधर्मियों ने नहीं, उनके ही पादरियों ने उन्हें फांसी दे दी थी, ध्यान रखना। सूली पर लटका दिया था उनको। घर के ही लोग सब कुछ करते हैं, ध्यान रखना। महावीर के विरोधी, ऋषभदेव के विरोधी कौन हुए? मारीच कौन था? ऋषभदेव का पोता, प्रपौत्र, वह उनके विरोध में खड़ा हो जाया करता है। चंदन वाला को कष्ट देने वाले घर के ही लोग थे। इतिहास को उठा करके देख लो, द्रौपदी की साड़ी कोई पड़ोसी नहीं खींचा करता है, उनके ही खानदान के लोग उसे निर्वस्त्र करने का दुस्साहस किया करते हैं। ध्यान रखिए, विचार करना है आपको, जितने भी घटनाएं घटी हैं वो घर के लोगों से। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर तोड़ने वाला वही था जिसे अमेरिका पाल पोस के बड़ा करता है, वही आकर के उस पर अटैक लादेन कर दिया करता है। इस देश को गुलाम अंग्रेजों ने नहीं बनाया, हमारे देश के गद्दारों ने इस देश को गुलाम बनाया था, ध्यान रखना। अपने घरों में गद्दार छिपे बैठे हैं, ध्यान रखना, उनसे बचने का प्रयास करो। कष्ट बाहर से नहीं मिलेगा, वो जो जूते के अंदर का कंकर है ना, वही हमारे कष्ट में कारण बना करता है, ध्यान रखिए। बातें बहुत हैं, लेकिन अपने को पूजा भक्ति विधान भी करना है। एक ही चीज याद रखना, आज मुनिराज के उपसर्ग दूर हुए। ऐसे घाव होते हैं दुनिया में जिनसे खून नहीं निकला करता है। कुछ घाव ऐसे हैं जिनसे खून निकलता है, कुछ घाव ऐसे होते हैं जिनसे खून नहीं निकलता। और मालूम है, जिन घावों से खून नहीं निकलता ना, वो घाव दूसरों के नहीं अपनों के दिए हुआ करते हैं, जिसमें कोई रक्त की धारा बहती नहीं है। विचार करना है आपको। लेकिन जो सात सौ मुनियों ने आज साहस दिखाया कि अपनी तपस्या से डिगे नहीं, अपार संकट आ गए, हौसलों के साथ खड़े रहे। टूटी हुई मुंडेर पे जलता हुआ चिराग मौसम से कह रहा है, मुझको बुझा के देख। चुनौती दे रहा है कि मैं जल रहा हूं खुलेआम, मौसम हवाओं में ताकत हो तो मुझे बुझा करके बताइए। ध्यान रखना मान्यवर, लोग तो बुरा कहेंगे, कहते रहेंगे, कहते ही रहते हैं दुनिया में। अच्छा आज तक किसको कहा गया है? ऋषभदेव को भी बुरा कहा, महावीर को भी बुरा कहा, और कोई हमको सब अच्छे कहने वाले हैं क्या? लेकिन हम तो इसी हाल में जीते हैं।
कि जो भी हमें दूर से देखेगा तो बुरा बताएगा, जो भी हमें दूर से देखेगा तो बुरा बताएगा, लेकिन पास में जब आएगा मुस्कुरा के जाएगा। ऐसा हमारे जीवन का सूत्र हुआ करता है। पास में जो आएगा वो मुस्कुरा के जाएगा, ध्यान रखिए।